हेलो फ्रेंड्स, मेरी चैनल हिंदी में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके लिए पोहा की रेसिपी लेकर आई हूँ जो एकदम डिफरेंट है। एक बार घर वाले खाएँगे ना इस टाइप के पोहे तो बोलेंगे कि आज पोहे में क्या नया करा है जो बहुत ही टेस्टी बने हैं पोहे। तो ए टू जेड पहले से लेके एंड तक सारी टिप्स मैंने आज आपको पोहा के बारे में एकदम टेस्टी जो आप लंच बॉक्स में भी देंगे ना तो गले से एकदम नीचे उतर जाएँगे, ऐसे पोहे बन के तैयार हो जाएँगे। तो इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लेना। यहाँ पे मैंने झाड़ा वाला पोहा ले लिया है, चावल का तीन कप लिया है। हमेशा पोहा को जब भी पोहा बनाना चालू करें ना तभी आपको भिगोना है और भिगो के दो तीन पानी निकाल के इसको छान लेना है। छान के इसको रख देना है साइड में सुखाने के लिए। इसको ज़्यादा देर के लिए नहीं सुखाना है, नहीं तो पोहा जो है उसमें से मॉइस्चर उड़ जाएगा और एकदम ड्राई हो जाएगा। तो ये टिप आपको ध्यान रखनी है। एक पैन में तीन टेबलस्पून ऑयल लिया है। ये टाइप के पोहे में तेल थोड़ा कम जाएगा तो भी ये पोहे बहुत ही अच्छे बनेंगे। दो टीस्पून राई ली है। राई पोहा में थोड़ी ज़्यादा हो तो अच्छी लगती है। एक टीस्पून ज़ीरा लिया है, एक टीस्पून हरी सौंफ ली है। सौंफ ज़रूर से डालिएगा, इससे पचने में भी पोहा एकदम अच्छे से पच जाएगा। वन फोर्थ कप मूंगफली ली है और तीन से चार हरी मिर्ची ली है तीखी वाली, थोड़े से कड़ी पत्ते डाले हैं। ये सभी अच्छे से आधी मिनट के लिए फ्राई हो जाए। उसके बाद हाफ टी स्पून हींग डाल दीजिए और दो यहाँ पे ऑनियन को मैंने बारीक कट करके डाला है। इसको दो मिनट के लिए ऑनियन को थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन हो जाए तब तक रखने दीजिए। और एक टमाटर को मैंने एकदम छोटा कट करके डाला है और दो पिंच यहाँ पे मैंने लाल मिर्ची पाउडर डाला है। तो ये भी टिप आपको ध्यान रखनी है, इससे पोहा का कलर भी बहुत अच्छा आता है और मिर्ची भी एकदम इवनली सब में स्प्रेड हो जाती है। अभी यहाँ चार आलू मैंने छोटे कट करके डाले हैं, डेढ़ टीस्पून नमक डाला है और डेढ़ टीस्पून हल्दी डाली है, एक इंच अदरक का टुकड़ा डाला है। यहाँ पे नमक के बारे में भी एक टिप है, नमक अभी आप आलू और ऑनियन के हिसाब से ही डालना है, आपको पोहा का नमक अभी नहीं डालना है। क्या होगा, जो आलू है वो पूरा नमक सोख कर लेगा। जब भी आप पोहा खाएंगे ना तो आलू में ज़्यादा आपको खारास लगेगी और पोहा जो है वो थोड़ा सा कम सॉल्टी लगेगा। तो ये बात का आपको ध्यान रखना है, पोहा डाले तभी उसका, उसके हिसाब का नमक आपको डालना है। तीन से चार मिनट इसको ढक के रहने दीजिए जब तक आलू जो है वो एकदम सॉफ्ट हो जाए। तो आलू यहाँ पे हमारे एकदम सॉफ्ट अच्छे से हो गए, सब कुछ अच्छे से मिक्स कर लीजिए। उसके बाद ये जो पोहा है वो हमें डालना है।
पोहा जो है एकदम फूल के अच्छा मॉइस्ट हो गया है, इसको हल्के हाथ से चला लीजिए। अभी हमें इसका मसाला करना है तो यहाँ पे पोहा के हिसाब से हमें एक टीस्पून से थोड़ा सा कम इतना नमक आप स्वाद के अनुसार डाल दीजिए। दो टेबलस्पून चीनी डाली है। चीनी आप पसंद है तो डालिए, वरना स्किप कर सकते हैं। पर चीनी जब भी डाले तो चीनी का पाउडर पाउडर डाले, वो जो बड़ी वाली चीनी आती है वह नहीं डाले तो आपको अच्छे से चीनी जो है वो पोहा में मिक्स हो जाएगी। आधा नींबू का रस निचोड़ा है। नींबू के बारे में भी एक टिप है, मैं आपको आगे लास्ट में बताऊंगी। यहाँ पे मैंने एक पैन में पानी नीचे गर्म करने के लिए रख दिया है, दो ग्लास जितना, और इसके ऊपर हमें ये पोहा वाला जो बर्तन है वो रखना है। पाँच मिनट के लिए इसको लो फ्लेम में इसी तरह से रखना है। जो होटल में हम एकदम सॉफ्ट पोहे खाते हैं ना, कि गले में चिपकते भी नहीं है, ऑयल भी नहीं लगता है, तो ये टिप हमें आजमानी है तो हमारे पोहे जो है एकदम सॉफ्ट खाने के बाद तुरंत ही गले में अटकेंगे नहीं, उतर जाएंगे, ऐसे बनेंगे। तो पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पे ये पोहे को इस तरह से पानी में हमें रखना है। तो आपके घर वाले ज़रूर से बोलेंगे कि आज क्या नया किया है। इसके ऊपर ऑनियन, थोड़े से टमाटर, अनार का दाना, सेव और थोड़ा सा जन, धनिया ज़्यादा डालेंगे तो पोहा बहुत अच्छा लगेगा। और नींबू लास्ट में ज़रूर से निचोड़िएगा, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। और चैनल को सब्सक्राइब कर।